India's most affordable coupe SUV यानी कि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं tata curvv के बारे में। Bharat mobility expo या फिर कह सकते हैं bm expo में ये ग्रैंड रिवील हुआ है tata curvv के diesel varient का। इसको मोस्ट अफोर्डेबल कहने का सिर्फ़ एक ही रीजन है, क्योंकि अब तक इंडिया में जो मोस्ट अफोर्डेबल आती है वो है 50 लाख की BMW 2 series coupe SUV. But अब मात्र 11 लाख रुपए में हमको मिल सकती है ये शानदार सी फीचर्स से भरी हुई tata curvv coupe SUV. इसके अंदर भाई हमको काफ़ी क्रेजी क्रेजी features मिलने वाले हैं। पूरे इसके diesel varient की features वाइज सबकी बात करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना और ऐसी मस्त मस्त वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे।
चलो।
इसके features वगैरह देखने से पहले हम आ जाते हैं इसकी फ्रंट प्रोफ़ाइल पर। जैसे कि आप क्लियरली देख ही सकते हो, इसका फ्रंट प्रोफ़ाइल tata की और भी कई गाड़ियों से मेल खाती है, जैसे कि नेक्सॉन सफारी या हैरियर। अगर कोई बिल्कुल ही फ्रेश लुक्स की तलाश में हो तो उसके लिए थोड़ी सी दिक्कत की बात है। बाकी यहाँ बैक प्रोफ़ाइल में सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि बैक प्रोफ़ाइल में हमको कंप्लीटली फ्रेश लुक्स देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं ऊपर की साइड एक छोटा सा स्पॉइलर मिलता है, shark fin antenna, connected tail lights वगैरह। पीछे की साइड हमको ट्रायंगुलर शेप में रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं रिवर्स लैंप के साथ। बीच में बढ़िया एक थ्री डिज़ाइन में tata का लोगो, उसके नीचे curvv लिखा हुआ, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक्स देता है। ठीक वही कनेक्टेड डीआरएल्स हमको फ्रंट प्रोफ़ाइल में भी देखने के लिए मिलते हैं। ठीक उसी के नीचे ट्रायंगुलर शेप में हेडलाइट प्लेसमेंट, उसी के साथ साथ 360 डिग्री camera जैसे features इसके अंदर अवेलेबल है। साइड प्रोफ़ाइल को देखने से क्लियरली ऐसा लगता है कि किसी SUV और सिडान को मिक्स कर दिया हो और ये बनकर तैयार है हमारी coupe SUV, जिसके लुक्स भी आप क्लियरली देख ही पा रहे हैं, बहुत ही शानदार लुक्स हैं। इसमें ये 18 इंच के diamond cut alloy wheels और भी ज़्यादा शोभा बढ़ा रहे हैं। इसी के साथ साथ ये डोर हैंडल्स भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बनाते हैं गाड़ी को। खाली यही नहीं, इसका 210 mm का ग्राउंड clearance और 422 लीटर की boot space भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल और कन्वीनियंट बनाती है इस गाड़ी को। ये तो हो गई इसकी लुक्स और एक्सटीरियर की बातें। अब आ जाते हैं जरा गाड़ी के इंजन पर। अभी फ़िलहाल के लिए इसके अंदर सिर्फ़ एक ही diesel engine देखने के लिए मिलता है, जो कि है 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर diesel engine. 113 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है और 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। bm expo में एक और गाड़ी को शोकेस करा गया था tata की तरफ़ से, जो कि थी tata नेक्सॉन आई सीएनजी, जिसको आप क्लियरली अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। अगर इसके ऊपर फुल डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो हम ज़रूर बनाएँगे इसके ऊपर। बाकी भाई आज के वीडियो में tata curvv के लिए बस इतना ही। बाकी भाई आपको क्या लगता है इस गाड़ी की सेल्स के नेक्सॉन के इस रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी सेल्स के मामले में? अगर आपके पास होते हैं 10 से 15 लाख तो क्या आप इस गाड़ी को खरीदना चाहेंगे? सब चीज़ें कमेंट में ज़रूर बताना मेरे को, क्योंकि हम सारे कमेंट पढ़ते हैं और कमेंट को लाइक भी करते हैं। बाकी भाई आज की वीडियो के लिए तो इतना ही, मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.